Hello friends, good morning, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं पांच ऐसे लक्षणों के बारे में जिनको आप अपने चेहरे पर देखकर पता कर सकते हैं कि आपके शरीर में कौन से विटामिन की कमी हो रही है। दोस्तों, विटामिन हमारी बॉडी में चाहिए तो बहुत कम मात्रा के अंदर होते हैं, लेकिन अगर इन कम चीजों की भी और ज्यादा कमी हो जाए तो हमारी बॉडी के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता हो जाती है खराब, जिसकी वजह से हम बहुत आसानी से बीमारियों के शिकंजे में फंस जाते हैं और हमारा मेहनत से कमाया गया बहुत सारा पैसा दवाइयों में वेस्ट हो जाता है, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप लोगों का हो। इसलिए ये वीडियो ध्यान से देखें और लास्ट तक देखें, जिससे आप इन छोटे छोटे लक्षणों को पहचान करके चेक कर सकें कि आपके शरीर में कौन सा विटामिन की कमी चल रही है और उसे कैसे आप पूरा कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल बटन आएगा, बेल भी जरूर दबा दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं इंस्टाग्राम पर तो इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिएगा, और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं हमारे फेसबुक पेज पर तो पेज को लाइक जरूर कर दीजिएगा और नीचे कमेंट करके जरूर बताइए कि आप आने वाले वीडियोस कौन से टॉपिक से जुड़े हुए देखना चाहते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अभी के वीडियो को और हम बात करते हैं ऐसे पांच लक्षणों के बारे में जिनमें से आप चेक कर सकते हैं कि आपको कौन से विटामिन की कमी चल रही है। तो लक्षण number one, sign number one की अगर हम बात करें तो आता है आपका पीला चेहरा। दोस्तों, गोरी स्किन हम सबको पसंद है और हम सब चाहते हैं कि हमारी स्किन गोरी हो जाए, विशेषकर इंडियंस को गोरी स्किन का बड़ा चाव रहता है। लेकिन ये गोरी स्किन पीली पड़ रही है तो ध्यान में रखने की बात है कि ये आपके शरीर में होने वाली बी ट्वेल्व की कमी का लक्षण हो सकती है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी की वजह से हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड है, उस ब्लड के अंदर आपका जो हीमोग्लोबिन के अंदर जो रेड ब्लड वेसल्स है, रेड ब्लड सेल्स जो है, जिसको हम लाल रक्त कणिकाएं बोलते हैं, वो धीरे धीरे डैमेज होने लगती हैं और इनके डैमेज होने की वजह से आपके शरीर की जो स्किन होती है वो हो जाती है पीली। तो ये जरूर ध्यान रखें कि अगर आपका चेहरा अचानक से गोरेपन से पीलेपन की तरफ जा रहा है या डार्क की तरफ से आपका चेहरा पीलेपन की तरफ जा रहा है तो ध्यान दें कि आपके शरीर में हो सकती है कमी बी ट्वेल्व की। बी ट्वेल्व की कमी के अगर और भी लक्षणों की बात करें तो सबसे पहला लक्षण आता है जल्दी से थक जाना, ड्राउजीनेस होना, हमेशा से दिमाग के अंदर चक्कर जैसा फील होना और आपकी मेमोरी लॉस होना, बहुत छोटी छोटी चीजों को बार बार रिकॉल करने के बाद भी याद नहीं कर पाना, ये विटामिन बी ट्वेल्व के लक्षण है। अब इसे पूरा कैसा किया जाए तो सबसे अच्छा और सबसे बेहतर जो तरीकों की अगर मैं बात करूं तो सबसे अच्छा जो आपको फूड पार्ट मिलता है वो आता है आपका स्प्राउट्स का। आप जो साबुत हरे मूंग होते हैं उन्हें स्प्राउट्स करके खाइए, ये आपको विटामिन बी ट्वेल्व से भरपूर बना देंगे और इसकी ये विटामिन बी ट्वेल्व देने की जो कैपेसिटी होती है वो तिरानवे परसेंट होती है। और इसकी बायो अवेलेबिलिटी, बायो अवेलेबिलिटी का मतलब होता है कि आपके शरीर के अंदर ये कितना डाइजेस्ट होने वाला है, कितना एब्जॉर्ब होने वाला है, वो तिरानवे परसेंट है दोस्तों। तो ये बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन बी ट्वेल्व का, इसे जरूर लें अपनी डाइट में। दूसरे अगर मैं फूड आइटम की बात करूं तो वो आता है योगर्ट, ग्रीक योगर्ट हम जिसे कहते हैं। दही अलग होती है, योगर्ट अलग होता है। मैं इसके ऊपर भी आपको जल्दी ही वीडियो दे दूंगा, जिससे आप लोगों का जो यहाँ पर एक कंफ्यूजन चल रहा है कि दही और योगर्ट या कर्ड और योगर्ट एक होता है, वो निकल जाए। सो योगर्ट हमें यूज करना है। योगर्ट के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर होता है और ये आपके इस प्रॉब्लम को जल्दी ही सॉल्व कर देगा। दूसरे साइन की अगर हम बात करें तो दूसरा साइन आता है दोस्तों हमारे आईज के नीचे होने वाली पफीनेस, या हम बात करें हमारे आर्म्स के नीचे होने वाली ये जो सैगिंग, यहाँ पर आपको सैगिंग दिखाई देने लगती है। तो ये जो सिम्टम्स हैं ये क्लियर सिम्टम्स हैं कि आपकी बॉडी के अंदर कमी हो रही है आयोडीन की, और आयोडीन की कमी की वजह से आपको बहुत जल्दी थकान हो जाती है, बहुत जल्दी आपका वेट गेन होने लगता है, आपको थायराइड होने के चांसेस भी होते हैं और भी इसी तरह के लक्षण आपको इस तरह से बॉडी में दिखाई देते हैं। आयोडीन की कमी को पूरा करने के लिए आयोनाइज्ड सॉल्ट आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हमेशा जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि सॉल्ट हमें अपनी डाइट में कम से कम करना है, तो क्या दूसरे तरीके हैं जिसको हम यूज कर सकते हैं आयोडीन की कमी को पूरा करने के लिए? तो पत्ता गोभी या कैबेज जिसे हम कहते हैं, ये बहुत अच्छा सोर्स है आयोडीन का। अब वो लोग जिन्हें पत्ता गोभी से एलर्जी है वो मशरूम का इस्तेमाल कर सकते हैं। मशरूम अगर हफ्ते में अगर आप एक बार खा रहे हैं तो आपको जितना हफ्ते भर के लिए आयोडीन चाहिए वो एक ही बार में आपको मिल जाता है और अगले हफ्ते के लिए वापस से आप उसे एक हफ्ते में वापस खा सकते हैं। तीसरा जो साइन आता है दोस्तों हमारे चेहरे के ऊपर, वो आता है हमारे लिप्स का रंग उड़ना। अब देखिए मेरे चेहरे पर भी जब आपको स्किन का कॉम्प्लेक्शन कोई भी हो, लेकिन लिप्स आपको हमेशा टुवर्ड्स डार्कर साइड दिखाई देंगे, मतलब टुवर्ड्स डार्क पिंक साइड में दिखाई देंगे, क्योंकि हमारा जो चेहरे पे जितनी ब्लड वेसल्स है सबके नर्व एंडिंग्स यहाँ पर होते हैं, ब्लड वेसल्स के एंडिंग्स यहाँ होते हैं, जिसकी वजह से ब्लड यहाँ पे हमें ज्यादा दिखता है। और इसी वजह से शेव करते समय जब जिन लोगों को लिप्स पे कट लग जाता है, अब देखना वो लिप्स से ब्लीडिंग जल्दी रुकती नहीं है, इसीलिए क्योंकि यहाँ पर हमारे होते हैं ब्लड वेसल्स के एंडिंग्स, तो इनका कलर होना चाहिए पिंक या डार्क पिंक, राइट। लेकिन अगर आपके लिप्स का कलर जा रहा है, it means आपकी बॉडी के अंदर है आयरन की डेफिशिएंसी। आयरन की डेफिशिएंसी की वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, आयरन की डेफिशिएंसी की वजह से आपको एक और प्रॉब्लम आती है कि जिसकी वजह से आपका हीमोग्लोबिन हो जाता है बहुत ज्यादा कम। सो ध्यान रखने की जरूरत है कि अगर आपकी बॉडी में आयोडीन सॉरी आयरन की अगर कमी चल रही है तो आपको ध्यान ये रखना है कि आपको सबसे पहले तो कुछ दिनों के लिए कैल्शियम वाले जो फूड्स हैं वो रिड्यूस कर देने हैं, क्योंकि कैल्शियम की वजह से आयरन का जो एब्जॉर्प्शन होता है बॉडी के अंदर वो अच्छे से नहीं हो पाता है।
एक और बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको आयरन रिच फूड्स खाने हैं तो आप पालक, मेथी, बथुआ, लौकी, घी, आपका तोरई, इन सारी चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें। इन चीजों की वजह से आपकी बॉडी के अंदर आयरन की डेफिशिएंसी ठीक होने में आपको मदद मिलती है। नंबर फोर साइन की अगर हम बात करें तो नंबर फोर साइन आता है दोस्तों आपका गम्स में से होने वाली ब्लीडिंग। गम्स में होने वाली ब्लीडिंग का सिंपल सा सिम्टम होता है या सिंपल सा लक्षण होता है दोस्तों विटामिन सी की कमी। और विटामिन सी को पूरा करने के लिए आप खट्टे फ्रूट्स को अपनी डाइट का हिस्सा बना सकते हैं। कीवी, ऑरेंज, आपका लेमन, आपका स्ट्रॉबेरी, आपका ग्रेप्स, इन चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें जिसकी वजह से विटामिन सी की जो डेफिशिएंसी है वो कम हो और आपके जो गम्स में से जो ब्लीडिंग हो रही है वो खत्म की जा सके। गम्स में ब्लीडिंग के अलावा विटामिन सी की कमी की वजह से आपके चेहरे पर आती है डलनेस, जिसकी वजह से आपका जो चेहरा है वो उतना ग्लो नहीं करता जितना कि एग्जैक्टली उसे करना चाहिए। पांचवा और लास्ट लक्षण आता है दोस्तों आपके बालों का ड्राई होना, आपके बालों का फ्रीजी होना, आपके बालों का एकदम से उड़ा उड़ा दिखाई देना। इसका सिंपल सा सिम्टम होता है दोस्तों बी सेवन की कमी, विटामिन बी सेवन जिसे कि हम लोग आम भाषा में बायोटीन या मेडिकल की लैंग्वेज में बायोटीन कहते हैं, उसकी कमी की वजह से हमारे बाल हो जाते हैं ड्राई। और बायोटीन की कमी की वजह को पूरा करने के लिए आप ले सकते हैं योगर्ट, एग्स, कीवी, स्ट्रॉबेरी और लेमन ग्रास टी। ये पांच ऐसी चीजें हैं जो आपकी बॉडी के अंदर विटामिन बी सेवन की कमी को पूरा करती हैं और आपके बालों को खूबसूरत बनाने में आपकी मदद करती हैं। विटामिन की कमी को पूरा करके आप सचमुच एक बहुत हेल्दी और ग्लोइंग स्किन और बालों के मालिक बन सकते हैं। और यही चीज हम सब लोगों का गोल होती है, जिससे कि हम मेहनत से कमाया हुआ पैसा दवाइयों में जाने से रोक सकें। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सारी चीजों को शामिल करेंगे अपनी डाइट में और ये चीजें आपकी मदद करेंगी आपको healthy, glowing and beautiful hair पाने के लिए। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज आपसे अलविदा लेता आपका नॉलेज फ्रेंड डॉक्टर मनोज। अगले वीडियो में जल्दी ही आपके सामने वापस से हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आपका प्यार इसी चैनल को इस तरह से मिलता रहेगा। इसी आशा के साथ love you all, bye bye, take care.